Hello everyone, welcome to Oliveboard. Daily basis पर जैसे कि हम लोग बहुत छोटे-छोटे टॉपिक्स को आप लोगों के लिए लेकर के आ रहे हैं और उन टॉपिक्स में कोशिश कर रहे हैं कि वो सारे कॉन्सेप्ट जो बहुत छोटे कॉन्सेप्ट्स हैं बट हमारे एग्जाम में कवर हो सके, उन सभी कॉन्सेप्ट्स को हम पाँच से सात मिनट में आपके सामने डिस्कस करते हैं और ईजी वे में उसको समझाने की कोशिश करते हैं। तो आज जो टॉपिक मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ वो टॉपिक है यहाँ पर किस तरीके से ग्रीन बैंक मॉडल जो है वो डेवलप किया, सॉरी ग्रामीण बैंक मॉडल जो है वो डेवलप किया गया। सो ग्रामीण बैंक मॉडल का कॉन्सेप्ट क्या है, कैसे उसे डेवलप किया गया और it is developed by the professor Muhammad Yunus of the Bangladesh, जिन्हें आगे चल के अपने इस काम के लिए नोबेल प्राइज भी मिला है। तो यहाँ आप लोग देख पा रहे होंगे he is the Nobel prize laureate Muhammad Yunus. इनको जो नोबेल प्राइज मिला है बताइए वो किस फील्ड में मिला होगा? Can you imagine? यहाँ पर जो उनको नोबेल प्राइज मिला है वो किस फील्ड में मिला होगा? आप लोग बोलेंगे सर ये तो ग्रामीण बैंक का कॉन्सेप्ट है, तो शायद इनको जो नोबेल प्राइज है वो मिला होगा इकोनॉमिक्स में। नहीं, इनको मिला है पीस में। क्यों मिला है पीस में? क्योंकि इन्होंने क्या किया है, जो महिलाएं हैं, जो गरीब वर्ग की महिलाएं होती हैं, उन महिलाओं को फाइनेंशियली सपोर्ट करने के लिए एक कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया जिसका नाम है ग्रामीण बैंक मॉडल। चलिए तो एक बार इसको देखते हैं कैसे इन्होंने डेवलप किया और कहाँ से इसकी शुरुआत हुई। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ग्लोबल पायनियर का मतलब है पूरी दुनिया में माइक्रो फाइनेंस सिस्टम को इन्होंने क्या किया, इंट्रोड्यूस करने वाले जो पर्सन हैं उन्होंने एक्सपेरिमेंट करना स्टार्ट किए और आगे चल के इनको यहाँ पर क्या होता, नोबेल प्राइज से सम्मानित भी किया गया है 2006 में। सबसे पहले हम बात करें प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस की, इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया कौन सी ईयर में, 1976 में, और उन्होंने एस्टेब्लिश कर दिया ग्रामीण बैंक एक नाइनटीन, 1983 में। यहाँ पर जोबरा नाम की विलेज है बांग्लादेश में, वहां पर। अब ये हुआ कैसे, इसकी कहानी सुनिए। हुआ ये था कि एक बार ये क्या कर रहे थे, एक फील्ड, एक खेत में ये घूम रहे थे। वहां घूमते घूमते उन्होंने देखा कि एक लेडी, एक महिला आई जिसका नाम था सूफिया, वो कुछ बाम्बू बांस का कोई काम कर रही थी। तो उन्होंने चर्चा करना उससे स्टार्ट किया, उससे जानकारी ली, बातचीत की। बातचीत की तो पता चला कि ये जो उन्होंने जब ये बातचीत की तो उनको पता चला और वो बहुत सरप्राइज हुए इस बात को जान के कि she was not able to manage even five takas. Takas is the currency of Bangladesh as same as the rupee, INR, Indian rupee of India. तो यहाँ पर उन्होंने देखा कि वो बेचारी जो महिला है वो फाइव, पाँच टका तक भी मैनेज नहीं कर पा रही है कि वो रॉ मटेरियल्स खरीद ले। और उसने सोफिया ने एक्सप्लेन किया कि वो क्या करती है, लोकल मनी लैंडर्स जो हैं उनसे लोन लेती है जो कि चार्ज करते हैं दस परसेंट पर वीक, और कभी-कभी तो दस परसेंट पर डे भी इंटरेस्ट चार्ज कर लिया जाता है कुछ लोगों से। और जो पीपल हैं who start the borrowing with them only got poorer. तो जो लोग, जो वर्कर्स उन लैंडर, उन मनी लैंडर से लोन ले रहे हैं वो लगातार पुअरर मतलब गरीब और गरीब और गरीब होते चले जा रहे हैं। सीधी सी बात है भाई, दस परसेंट वीकली और दस परसेंट पर डे अगर आपसे इंटरेस्ट चार्ज किया जाएगा तो आप कभी लोन चुका ही नहीं पाओगे। ये कॉन्सेप्ट हमारा अभी डिजिटल लैंडिंग ऐप्स वाले यूज़ करते हैं, ठीक है।
तो उन्होंने देखा और वो बहुत शॉक्ड हुए, परेशान होने का यार मैं क्या कर सकता हूँ। अगले दिन उन्होंने क्या किया, प्रोफेसर यूनिस ने 856 टका जो था वो उधार दिया, किसको, 42 पीपल, उसी गांव के जोबरा विलेज के 42 लोगों को उन्होंने यहाँ पर क्या किया, लोन दे दिया और बोला कि आप इसको रीपे करना बिना इंटरेस्ट के। देखो एक तरीके की सोशल सर्विस ही तो है कि एक एक्सपेरिमेंट भी हो गया कि भाई हम इतना 856 टका 42 लोगों को देते हैं और उनसे बोला कि आप इसको रीपे करिएगा लेकिन बिना इंटरेस्ट के। तो this is the emotional support, एक तरीके से एक भावनात्मक इमोशनल सपोर्ट था यूनिस, प्रोफेसर यूनिस की तरफ से, जो उन्होंने इंस्टीट्यूलाइज, इंस्टीट्यूशनलाइज किया और इस सिस्टम को उन्होंने संस्था में एक लेकर के आए और उस संस्था को हम जानते हैं ग्रामीण बैंक बांग्लादेश में। तो ग्रामीण बैंकों की स्थापना 1983 में सेम इसी कॉन्सेप्ट पर इंट्रोड्यूस की गई बाय दी मोहम्मद यूनुस, इसीलिए 2006 में उनको नोबेल प्राइज से सम्मानित भी किया गया। आज की अगर हम बात करें तो ग्रामीण बैंक जो है वो 2600 ब्रांचेस के साथ में ऑपरेट हो रहा है। Over 80,000 villages has 9 million borrowers, 90 lakh borrowers के साथ में। और जो रीपेमेंट रेट है ना, ये देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जितने लोगों ने लोन लिया ना, 99% रीपेमेंट रेट है यहाँ पर, कि 100 लोगों में से 99 लोगों ने लोन दिया। अब एक आध परसेंट तो ऐसा भी होता है ना, जेन्युइन कंडीशन होती है कि भाई नहीं रीपे कर पा रहे हैं, कुछ ऐसी फाइनेंशियल क्राइसिस होता है लोगों के साथ में, फाइनेंशियल कंडीशंस होती है कि वो रीपे ना कर पाएँ, तो ये होता है। तो 99% इसका रीपेमेंट रेट है। ग्रामीण बैंक मॉडल की अगर हम बात करें तो मेंबर जो होते हैं इस ग्रुप के, कई ऐसे मॉडल्स में भी काम कर रहा है ग्रामीण बैंक, जो उसके मेंबर हैं वही ग्रामीण बैंक के ऑनर भी होते हैं। तो ये वाला सिस्टम भी यहाँ पर चल रहा है। The group normally consist of five members, यहाँ पर पांच मेंबर्स का एक ग्रुप होता है। वो लाइबिलिटी लेते हैं कि रीपे द लोन, जो कि इंडिविजुअल से ला करके देंगे। The loan is given directly on the basis of trust. सबसे बड़ा जो कॉन्सेप्ट इसका है वो है भरोसा, ट्रस्ट। यहाँ पर जो लोन दिया जा रहा है वो भरोसे और ट्रस्ट पर दिया जा रहा है, बिना किसी एग्रीमेंट और बिना किसी कागज की मांग के, बिना किसी डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड के। ये जो सक्सेस ऑफ ग्रामीण बैंक है ये प्रूव करता है कि जो poor needed access to financial services, जो पुअर से उनको फाइनेंशियल सर्विसेज चाहिए है, rather than the cheap subsidies credit. मतलब आप उनको सस्ती सब्सिडीज मत दो, आप उनको लोन दो, लेकिन कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर या बिना रेट ऑफ इंटरेस्ट पर वो पे करेंगे। ये 99% का जो प्रीपेमेंट रेट है ये यही शो करता है कि जो पुअर्स हैं आप उनको चीप सब्सिडीज मत दो, उनको सीधे आप फाइनेंशियल क्रेडिट प्रोवाइड करवाओ, उनको लोन दो ताकि वो क्या कर सकें, उस लोन को रीपे कर सकें आत्मसम्मान के साथ में। चलिए, तो इसी के साथ हम इस सेशन को एंड करेंगे। यहाँ पर ये टेलीग्राम चैनल की लिंक्स हैं, हर सेशन में मैं बताता हूँ, आप लोग इनको चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो। ये दो बैचेज हैं, दोनों ही बैचेज हमारे अलाइंड हैं, स्टार्ट हो चुके हैं। ये इंग्लिश मीडियम, सॉरी, ये बाइलिंगुअल बैच है जो स्टार्ट हुआ है आपका twenty fifth of Feb two thousand 2023 से। डेमो क्लासेस ले लीजिए, बहुत बढ़िया फैकल्टीज यहाँ आपको मिल जाएंगे। ये वाला जो बैच है, आप इस बैच में अगर देखें तो Bilingual नहीं, एक इंग्लिश मीडियम बैच है। English medium batch thirteen of March से स्टार्ट हुआ है। अभी क्योंकि शुभारंभ नाम का एक हमारा ऑफर स्टार्ट हुआ है, आप उसमें अगर एनरोल करते हैं अपने आप को तो आपको कोड HIMANSHU यूज़ करने पर मिलेगा मैक्सिमम डिस्काउंट। तो जल्दी से जाइए, यूज़ कीजिए कोड HIMANSHU और एनरोल कीजिए अपने आप को हमारे नए नए कोर्सेज में। Thank you so much for joining the session. Session को लाइक करें, शेयर करें and do not forget to subscribe the channel. Thank you so much for joining the session.